दिल्ली में कडाती की ठंड जारी आज जिपालम इलाखे में 3.4 डिगरी तक पहुंचा पारा सवदर जंग में 4.4 डिगरी तापमान राज़ानी में आज ठंड का ओरेंज अलर्ट मौसम विभाग ने चेताया तापमान के 2 डिगरी तक जाने की आशनका दिल्ली एंसी आर में ठंड के साथ साथ कोहरे का विस्संकर्ट सुबह सुबह दुन्द से बढ़ी मुश्किल राजस्तान में कडाके की ठंड बाउं टाबू में 0-1 डिगरी नीचे पहुंचा न्यून तम तापमान जैसल मेर को सर्दी ने जर्जोरा गडी सर सरोवर में जील में डल लेक जैसा नजार पर्याणा में सर्दी का सितम इसार में 2 डिगरी के करीब पहुंचा था पमान आने वाले बिन में ठंड और कोरा दोनों बढ़ेगा गाजयाबाद में ठंड हवाओं ने बढ़ाई लोगों की मुश्किल अलाव का लिया गया सहारा शीत लह से कापा राइसान का फते पुर्शिखावटी 3.8 डिगरी पर पहुंचा न्यून तम तापमान मुंबई के ओशिवारा इलाखे में बेकाबू मर्सडीज का कहर डिलिवरी बॉई को मारी टक कर मौके पर मौत पुलिस ने मर्सडीज के ड्राइवर को हिरासत मिलिया पूछता जारी मौके से गाड़ी को हटाया गया मुंबई में हफ्ता वसूली के आरोपे दोलों गिरफतार स्पा और पार्लर में छापिमारी कराने का दिखाते थे डर यमुना नगर में दो गुतों में जबर्दस जड़प जम कर चली लाठिया पुलिस के आते ही सभी आरोपी फरार मुंबई में बालबाल बचे दादी और पोता लोकल सुतरने के दरान हुआ हाथसा कॉंसिबल ने बचाई जान मतुरा में चलती ट्रेन पर चलने से आफ़त में आई जान देद्दूद बनी रेलवे पुलस मुंबई में दूदू कर जनने लगी बस कोई नहीं था बस में सवार शाजापुर में चलती draws लगने से अफ़्राथ अफ़्री लोगों ने कूट कर बचाई जान देश पे पिछले 24 गंटे में कोरोना के करीब 22,889,000 नए मामले 338 की मौत निल्यान विलाग 89,000 के पार पहुँचा संक्रमन का कुल आंख्रा देश पे पिछले 24 गंटे में 31 गार से जादा की रिकावरी अब करीब 3,13,000 अक्टिव मरीज दिल्य में पिछले 24 गंटे में करोना के 1363 नए मामले 24 गंटे में 35 लोगों की हुई मौत दिल्य में 24 गंटे में रिकॉर्ड 90,000 करोना टेस्ट एक दिन में टेस्ट का सबसे बड़ा आंक्रा कोर्णा वैक्सिन को लगाने में भारत सरकार को खर्च करने होंगे एक दशमलव आठ अरब डॉलर नवस्कार मैं हूँ अंजना ओमकश्यप हमें उमीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा लेटेस्ट खबरों के लिए यूँ ही देखते रही आज तक और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले